नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। मैं हूं मुकुंद और अभी हम मौजूद हैं उत्तर पूर्वी दिल्ली के khajuri खास इलाके में और जिसको श्री राम कॉलोनी भी कहा जाता है इस पूरे इलाके को। ये पूरा इलाका 2020 में जो उत्तर पूर्वी दिल्ली दंगा था उसका दिल्ली दंगा प्रभावित इलाका भी रहा है। लेकिन हमारा यहाँ आने का मकसद आज कुछ और है, क्योंकि जैसा कि आप जान रहे हैं 12 नवंबर को दिवाली वाले दिन uttarakhand में Uttarkashi ज़िले में जो ऑल वेदर रोड के लिए टनल बनाई जा रही थी, उस टनल में मिट्टी धंसने से जिस तरह इकतालीस मजदूर फंस गए थे और उनको निकालने के लिए सिर्फ अपने देश के प्रशासन से लेके संसाधन नहीं बल्कि विदेशों से भी इंजीनियर्स और उनकी टीम और बड़ी-बड़ी मशीनें मंगाई गई। लेकिन जब वो सारी मशीनें फेल हो गई तो इसी इलाके के छः मजदूर और इनके साथ छः मजदूर और जो उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर ज़िले से कहे जा रहे हैं, इन बारह मजदूरों ने ही उस सुरंग के अंदर अपनी जान की बाजी लगाते हुए उसकी खुदाई करी और उन इकतालीस मजदूरों को वहाँ से निकाल के लेके बाहर आए और सबकी सकुशल वापसी हुई, जो एक बहुत बड़ा उपलब्धि है देश के लिए भी। और इनकी जिस तरह से मेहनत, उसके बाद से ही ये रैट माइनर शब्द जिससे चर्चा में आया और सबको पता, rat miners ने खुदाई करके इनको बाहर निकाला। लेकिन हम ये जानने आए हैं जो इनकी एक तो पूरा प्रोसेस प्रक्रिया कैसे चलती है, ये rat miners होते कौन हैं, और इसके अलावा इनकी अपनी ज़िंदगियाँ कैसे हैं। आज तो इनके पास हर बड़ा आदमी मिलना चाह रहा है और मिल रहा है, मीडिया भी इनके आस पड़ोस में आ रहा है, लेकिन ये किन बस्तियों में रहते हैं, इनकी क्या हालात हैं, इनकी मूलभूत सुविधाएँ कैसी हैं और इनकी इच्छाएं किस तरीके से हैं और किस तरीके से काम करते हैं, कितना जोखिम का काम ये है, इस पर बात करने के लिए हम इनके पास आए हैं और इन सबसे हम बात करके समझने का प्रयास करेंगे इनकी पूरे क्या हालात हैं और वो पूरा rescue कितना मुश्किल था और पूरा rescue किस तरीके से हुआ है। सुनिए पूरी बातचीत में लोग क्या कहते हैं।
आ, मेरे पास सैटरडे फ्राइडे फ्राइडे सैटरडे में फ़ोन आया कि हसन आ, यार आपकी ज़रूरत है, इकतालीस लोग टनल में फंसे हुए हैं और उनको बाहर निकालना है और मुझे तुम पे पूरा भरोसा है। ये अशोक जी ने बोला, देहरादून वाले ने, जो ब्रिज एंड रूफ कंपनी में कार्यरत हैं। मैंने जब ये बात सुनी और मैं इस चीज़ का अपडेट भी ले रहा था कि इकतालीस लोग अंदर सुरंग में फंसे हुए हैं, तो मुझे ये लगा ये मेरे लिए एक ऐतिहासिक मौका और मुझे इसे छोड़ना नहीं है। मैं इस काम से संबंधित हूँ तो मुझे इस मौके को छोड़ना नहीं है और इस काम को किसी भी तरह मुझे करके देना है। तो मैंने इसके लिए मेरे सहयोगी और मेरे पार्टनर हैं मुन्ना, मैंने उससे कहा भाई मुन्ना ये बात ये आ रही है, आप वहाँ चलना है, तुम्हारा uttarakhand में चलना है, Uttarkashi, और वहाँ ऐसी बात है।
तो भैया ने मेरे पास फ़ोन करा, भैया मुन्ना वहाँ पे चलना है uttarakhand काशी और आपको लेबर अरेंज करनी है। मैंने ठीक है देखते हैं। मैंने अभी इमरजेंसी बोले अभी, मैंने ठीक है। मैंने बात करी राशिद भाई से, नसीम भाई से और तुम्हारे इरशाद भाई से, फिरोज भाई भी थे हमारे, और भाई हमारी छः टीम, छः लड़के और थे एक टीम के, हमारे इस टीम के हम बारह लोग थे।
जाला जी है वहाँ के पीएम, उन्होंने बोला हसन जी हम आपके पास कॉल करने वाले थे, आप एक काम किए इमीडिएट निकलिए और अपने यहाँ पहुँचिए सामान लेके। हमारे जो भी सामान है वो सब परचेज़ किया हमने, नया सामान परचेज़ किया और सात बजे हम लोग यहाँ से निकल के पौने पाँच बजे, चार बज के पैंतालीस मिनट में हम लोग वहाँ पहुँच गए। अब पहुँचने के बाद जब हम देखते हैं वहाँ पहले से बहुत सारी मशीनें थी, बहुत बड़ी बड़ी मशीनें लगी थी। हमने लगा यार हमारी क्या ज़रूरत पड़ने वाली है यहाँ पर जब इतनी बड़ी बड़ी मशीनें लगी है। लेकिन जब जाके हमने अंदर देखा तो अंदर अगर काम कर रहा था और जब वो ऑगर चल रहा था तो आगे कुछ फंस रहा था।
फिर नसीम भाई भी गए, इरशाद भाई भी गए, राशिद भाई भी गए, ये बोलने लगे ओगर फंस जाएगा, आप ओगर इस्तेमाल मत करो। तो ओगर जब बोलने लगे हमें दो घंटे दे दो, जब इतना दिया है तो हमें दो घंटे और दे दीजिए। ठीक है कोई बात नहीं, जब आपने इतना कोऑपरेट, तो जो इंजीनियर थे वो भी बोलने लगे आप दो घंटे का कोऑपरेट कर लो। मैंने ठीक है, हम रुक गए, हम अपने जाके खाना पीना खाया, बैठे रहे। अब हम दोबारा वापसी आए तो वो ओगर चला रहे थे। मैंने सर पाँच मिनट लगेंगे इसे फंसने में, फंस गया वो वहीं के वहीं फंस गया। फिर काम वहीं पेंडिंग में हो गया। हमारा बड़ा दिल दुखा। मैंने बताओ जो काम हम दो घंटे में कर देते अब ये तीन दिन का पेंडिंग में पड़ गया। बड़ा हमें जुनून था उसे काम को निपटाने का, उसी टाइम जाते ही। मैंने कोई बात नहीं, हर किसी से हो जाता है ऐसा। अब हमने भी ओगर निकलवाने का प्रयास करो फटाफट और हम इसे काम को जल्दी दें, क्योंकि हमारे भाई भारत के जो इकतालीस नागरिक हैं, हमारे भाई वर्कर, उन्हें हम जल्दी निकाल लें।
अब ये और बहुत बड़ी टेंशन क्रिएट हो गई। अब जब वो नहीं निकला तो हमें उसे सारे उसको मतलब ऑगर को काट काट के निकालना पड़ा। उसमें हमें तीन दिन वेस्ट हो गए और तीन दिन के बाद हमारे लड़के उसमें घुसे। उसमें जो कटर हेड होता है उसका ऑगर का, उसे अपनी जांघों पे डाल के, पाइप में डाल के उसे बाहर तक खींच के लाए। और उस ऑगर की जो वज़न होता है दो सौ किलो होता है सर, ठीक है सर, ये आप जान सकते हो। आठ मतलब आठ सौ एम एम के पाइप में, पाइप में 200 किलो का भार अपने कंध पैरों पे रख के पाइप में पलटना और फिर उसे बाहर लेकर आना बहुत बड़ा, बहुत बड़ा टास्क था।
पत्थर को भी मट्टी की तरह काम करा, मट्टी की तरह सोच के काटा हमने। हाथ में छाले पड़ गए, तब तो ठंडे से पड़ गए हैं, इतनी स्थिति हो गई थी हमारी खराब। हमने बाथरूम वाथरूम कुछ नहीं देखा, खाना पीना मगर कंटिन्यू लगे रहे। हमें शुरू के पाइप में थोड़ी दिक्कत आई, उलझने थी उस पाइप के अंदर, क्योंकि ओगर जो मशीन फंस चुकी थी, दो ढाई क्विंटल का ओगर मशीन जो आगे फंस गया था, उसे हमने निकाला रस्सी पे पैरों में डाल डाल के खींच खींच के पाइप में से लेके आए। उसके बाद फिर जिसमें वो ओगर फंसे हुए थे, वो सरिये वगैरह, कुछ गाटर्स थे, कुछ इंगले वगैरह जो लगाते अपनी प्लांटर में, सब चीज़ें फिर वो धीरे धीरे काट काट के काट काट के हम अंदर घुसते गए। और जी हमारा एक पाइप ग्यारह से बारह घंटे के करीब समथिंग में वो गया, एक पाइप। मगर उसके बाद जब पांच पाइप हमने डाले, ये लगा लो सर तेरह चौदह घंटे में हमने वो पाइप डाल दिए, हमने पांच पाइप, एक एक पाइप हमने दो दो तीन तीन घंटे में डाला।
मुन्ना भाई को बुला दो, हम मुन्ना भाई को देखना चाहते हैं, उन्होंने हमें एक दूसरी ज़िंदगी दी है। और मैं पाइप में जा ही रहा था उनके पास, तो मैंने सुन लिया, मैंने आप चिंता ना करो, आ रहा हूँ, घबराना मत बिल्कुल भी, आप अंदर से बाहर जाओगे टेंशन ना लेना, हम साथ लेके जाएंगे, जब ही जाएंगे यहाँ से जब आप निकल जाओगे, नहीं तो हम भी बाहर नहीं जाएंगे। उन्होंने हमें, मैं उतरा उनके पास गया, उन्होंने मुझे सीने से लगाया और मुझसे प्यार भी करा और फिर मुझसे कहने लगे मुन्ना भाई आपको क्या चाहिए?
हमारी जान चाहिए या भगवान का ओहदा चाहिए? मैंने मुझे आपका प्यार चाहिए और आप मेरे साथ चलो।
एक जनून, एक जज्बात, क्योंकि हमारे इकतालीस मजदूर भाई जो हमारे दबे हुए हैं, जिसके लिए हम गए वहाँ पे, हमें ऐसा मौका मिला ऐसी सेवा करने का देश के, हमने अपनी जान लड़ा दी सर। हमारे बंदे सारे ऐसे टूट के पड़ रहे थे। एक खुशी सी थी यार, एक तो खुशी भी है, दुख भी। खुशी तो यूँ थी कि हमें एक ऐसा सेवा करने का मौका मिला, और दुख यूँ कि हमारे इकतालीस भाई जो मजदूर, जैसे हम मजदूरी करते हैं, कल को हमारे साथ भी, क्योंकि हम रिक्शे काम करते हैं, सरसों के खड्डे पड्डों के काम करें, कल को हमारे साथ हो जाए।
ये टनल वाले काम होते हैं।
तो सर इसलिए बहुत दुख था हमें। हमने इसमें अपनी जान लड़ा दी, जितनी हमारे पे हुई पूरी ताकत झोंक दी हमने।
आपको पता है आपका जो आप काम करते हो उसको rat miners बोलते हैं?
ये rat miners हमें अभी पता चला है।
अच्छा ये काम कर रहा है।
हाँ जो हमें rat miners बना दिया है। <laughs> अन्य हमें तो जैक पुशिंग मानते हैं इसको कि सीवर लाइन की ये पाइपलाइन का अंडरग्राउंड काम होता है हमारा। रोड क्रॉसिंग कर दिए, हाईवे क्रॉसिंग करे अंडरग्राउंड या रेलवे क्रॉसिंग पार करनी है हमने, कोई नाला वाला हो गया उसको नीचे नीचे से पार करना हमने, ये काम हमारा होता है।
सर दिहाड़ी वाले आदमी हम, वो पाँच सौ चार सौ की दिहाड़ी मिलती है, आठ घंटे की ड्यूटी करते हैं हम लोग, और इतना रिक्शे काम करते हैं हद से ज़्यादा।
कितने और कितने एक महीने में कितना दिन काम मिलता है?
महीने में हमारे काम ऐसा है सर, बरसात वगैरह बंद हो जाती है, एक महीना करा, दो महीने करा, एक महीने ढाली, एवरेज वहीं आ जाती है दो सौ ढाई सौ की मजबूर मजदूरी पे।
और जब ये काम नहीं होता फिर क्या करते हो?
फिर क्या करते हैं, कुछ नहीं, फिर मजदूरी बेलदारी वगैरह कर लेते हैं। अगर हमारा ये पाइपलाइन का काम चलता रहता तो ठीक है, नहीं है तो अपना बेलदारी पे चले जाओ। वहाँ छः सौ, यहाँ तो फिर भी जल बोर्ड में पाँच सौ की मिलती है, वहाँ छः सौ साढ़े छः सौ की मिल जाती है। बस जाके वहाँ चौक पे खड़े हो जाते हैं भजनपुरा, कोई आवे ले जावे तो चले जाते हैं अपना, शाम को नगद पैसा लाते हैं, वही खाते कमाते हैं।
ये इलाका दंगा भी झेल चुका है।
जी।
ये पूरा इलाका पुश्ते उस तरफ दूसरी ज़िंदगी है, पुश्ते के तरफ दूसरी ज़िंदगी है, है ना?
जी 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 जी।
पूरा क्लस्टर बसा हुआ, बिल्डिंग से भरा हुआ।
ऐसा होता है ये
आप लोगों की ज़िंदगी कैसी है? मैं समझ रहा हूँ एक जो आप मजदूर जो ये काम करता है उसकी निजी ज़िंदगी कैसी होती है?
सर,
इससे पहले कैसी थी और इसके बाद कैसी होती है?
मुझे अब बहुत खुशी हो रही है, जो पहले के गम थे ना वो मैं आज भूलता जा रहा हूँ, क्योंकि इतनी खुशी दे दी मेरे भारत के नागरिकों ने, एक सौ पैंतालीस चालीस करोड़ नागरिकों ने मुझे इतनी खुशी दे दी, मुझे पीछे के गम दिखी, मगर मुझे एहसास होने लगता है, मैं मैं निर्वस हो जाता हूँ। जैसे आपने देखा भी होगा, मेरा जब बेटा होता है, मैं घर में बैठा होता हूँ और कोई मेरी पुरानी, मैं नहीं चाहता मेरी मैं परेशानी कोई देखे जो लोगों को लगे इतना, क्योंकि एक परेशान आदमी बहुत अफसोस करता है। जब हमारा चार महीने के नहीं काम बंद हो जाता है ना और पास पैसा नहीं होता, और बेटा जब दस रुपये माँगता है ना, पापा दस रुपये दे दीजिए, तो हमें यही कहना पड़ता है बेटे रुक जाओ, इस काम पे जाएँगे इंशाल्लाह देंगे आपको। तो बच्चा तो बच्चा ही होता है, उसे क्या पता कम रहा है या कमाई हो रही है या नहीं हो रही। तो जब बहुत अफसोस होता है, रोने भी लगते हैं।
बस गुजारा क्या वही है कि जो कमाएँगे, रोज कुआँ खोदेंगे तो पानी पियेंगे, नहीं प्यासे बैठे रहो। यही स्थिति है घर की हमारे। आज तक भी मुझे मुझे दिल्ली जल बोर्ड में काम करते हुए बीस साल हो गई है, बीस बाईस साल। आज भी मैं किराए पे ही हूँ khajuri के अंदर, वह किराए पे काट रहा हूँ अपनी ज़िंदगी, कैसी भी कुछ नहीं।
बस किराए का मकान एक छोटा सा आगे किचन वगैरह, एक ऐसी बस जिसमें जैसे हम बैठ के आपसे बात कर रहे हैं, ऐसा ही अगर कोई दो मेहमान भी आ जाएँगे ना तो क्या तो हमें बाहर सोना पड़ेगा, मेहमानों को अंदर लेटाओ या फिर हम बाहर सोएँ या फिर मेहमान बाहर लेटाओ। इस तरह की स्थिति अपनी शुरू से ही परेशानी हालत की।
मेरा एक कमरा है छोटा सा, आठ बाई दस का, जिसके मैं तीन हज़ार रुपये किराया देता हूँ और जो बिजली का बिल केजरीवाल ने फ्री कर रखा, केजरीवाल साहब ने फ्री कर रखा है, उसके मकान मालिक उस बिल के भी पैसे ले लेते हैं हमसे यूनिट अलग लगा के मीटर के।
महँगे में यूनिट पे।
हाँ महँगे यूनिट पर वो भी सात रुपये यूनिट हमसे ले लेते हैं। बताइए, जब फ्री है तो किराएदार से क्या लेना? मगर वो भी ले लिया जाता है हमसे। जब हम बिल देते हैं, किराया देते हैं, पाँच सौ रुपये की मजदूरी, डॉक्टर का खर्चा, बच्चों की, अब तो बहुत, और वैसा भी खर्चा बच्चे दस लेते हैं, पाँच लेते हैं, और मने नहीं करा जाता। जब हम खाली हो जाते हैं, वो खर्चा हमारा दस पंद्रह हज़ार रुपये, वो हमारे बीस दिन ही चलते हैं और दस दिन में हम फिर लगे रहते हैं, उससे उधार लिया, इससे उधार लिया, उससे उधार लिया, फिर दे दिया। कर्जा ही होता है।
आदमी की घर की परेशानी हर चीज़ सामने होती है। घर की ज़िम्मेदारी, घर में बड़ा भी हूँ, पापा भी है वैसे तो, पर किसी किसी के ऐसी होती है कि कमाई में पूरी नहीं हो पाती, मजबूरी में काम करना पड़ता है। कोई नहीं चाहता कि उसका बच्चा पढ़े पढ़े ना या ऐसे ही घूमता फिरे। सब चाहता मेरे बच्चे पढ़े, पर मजबूरी में अपने माँ बापों की देखने के देख के चक्कर में इंसान को खुद भी चलना पड़ता है कि मैं क्या पढ़ूँगा, अब काम कर ले, कुछ तो आएगा। तो इसी हिसाब से हम काम करने लग गए थे।
देखिए, ये तो मैंने नाम पहली बार सुना है, rat miners. अच्छा, और इस मेरे को इस मामले में मेरे को मालूम भी नहीं था कि इस काम पर बैन लगा हुआ है, मेरे को नहीं पता था बिल्कुल भी। मैंने तो ये अब सुना है कि 2014 में इस पर बैन लग गया था। हाँ, मेरे को नहीं पता, लेकिन हम काम करते हैं, मेरे को दस साल हो गए काम करते हुए जी। दूसरी बात, यही काम करते करते दस साल हो गए मेरे को, लेकिन आज तक हम कुछ कर नहीं पाए इसमें। मज़दूर थे, मज़दूर ही रह गए। लेकिन हमें आज के दिन की ये भी नहीं पता थी कि हम हमें लोग स्टार बना देंगे या ये काम करने के बाद जो जो भी कुछ अपने मुँह से कह रहे हैं, लेकिन हम अपने मुँह से नहीं कहना चाह रहे, जो भी हमारे लोग कह रहे हैं कि हिंदुस्तान की जनता जितनी भी कह रही है कि आप ये हो गए हो, आप वो हो गए हो, चलो हो तो गए, लोग हमारे पास मिलने के लिए आ रहे हैं, हमसे मिलना भी चाह रहे हैं, कितने दिन मिलेंगे? दो दिन, चार दिन, दस दिन, उसके बाद फिर वहीं पर आ जाएँगे हम। अब मिलना मिलाना तो ये बस दो चार छः दस दिन का है, बाकी फिर मजदूरी करेंगे हम।
डीडीए वालों को मतलब मैंने पैसे नहीं दिए थे, जिस वजह से उन्होंने फ़ाइल बना के मेरा मकान तोड़ दिया। और जैसे मकान तोड़ने से पहले बीएसएस वालों ने मीटर हटा दिया, जबकि मेरा फुल पेड फुल पेड था, कुछ वो नहीं था, मेरे पे ड्यू था, कुछ था। तो मैंने लगभग चार साल से, चार पाँच साल बिना मीटर के ही निकाल रहा हूँ वहाँ पे। कभी किसी से लाइट ले लेता हूँ, कभी किसी से ले लेता हूँ।
एक साल, दो साल तो हमने बगैर लाइट के ही निकाला है। किस किस स्थिति में रहे हैं बहुत। अभी मैंने अभी आगे बड़ी मुश्किल से सोलर पैनल डलवाया, लगवाया, तो अब मुझे थोड़ा सा राहत महसूस है। लेकिन ये मेरे साथ बड़ा ही एक अत्याचार ही हुआ है कि मैं अपनी जगह सही था और मुझे आर्थिक रूप से भी और मानसिक रूप से बहुत बहुत आहत किया गया है।
अब जो जो मिलकर हमसे जा रहे हैं, कोई भी नेता हो या कोई भी हो, बस हमारे बारे में सोचें क्या करना है। बाकी आप हमसे मिलकर चले जाओ, कोई बात नहीं, हमें बहुत अच्छी बात, हमें बहुत खुशी है इस बात की कि आप हमसे मिलने आ रहे हैं, लेकिन मिलने का थोड़ा अपने आप खुद सोचिएगा।
अफसोस तो इस बात का हो रहा है, ये तो दस दिन की चांदनी है, दो दिन की चांदनी है, फिर अंधेरा है, फिर कहाँ जाएंगे हम। अब तो लोग बाग हमारे पास आ रहे, परिचय ले रहे, फ़ोटो भी खींच रहे, वीडियो भी बना रहे, भाई हमारे भी साथ में खींच ले एक फ़ोटो, हमारे साथ में भी खींच ले। और जब वहाँ तसला उठाएंगे, बेलदारी करेंगे, तो फिर हम कैसे महसूस करेंगे।
नौकरी मिल जाएगी तो इससे बड़ी तो कोई गर्व की बात होगी नहीं हमारे लिए। क्यों? जो हम मज़दूर थे और जो आज भी हैं मज़दूर, तो अब भी मज़दूर ही हैं हम, लेकिन हमने हमने क्या ऊपर वाले ने हमसे, ऊपर वाले की दुआ से हमें ज़रिया बनाकर वहाँ पर भेजा। इकतालीस लोगों की जान बचाना मामूली बात नहीं होती। अगर एक इंसान की भी कोई जान बचा दे तो वो भी बहुत बड़ी बात होती है। तो इकतालीस जानें बची हैं, पता नहीं किसकी दुआ से या किसके कर्म से वो जान बची हैं।
और कोई काम हमसे आता ही नहीं है तो क्या करेंगे। इसके बाद तो बस मजदूरी है, मिस्त्री के साथ में जाएंगे, बेलदारी करेंगे, पाँच सौ मिल जाएंगे, अपने घर लेकर आ जाएंगे। ये पाइपलाइन का काम तो ऐसा ही है, ये दो महीने चल जाए, चलने को ये छः महीने चल जाए, और बंद होने को ये साल साल भर भी बंद हो जाता है।
बराबर बराबर काम तो मिलता ही नहीं है। एक महीने आदमी महीने में बीस दिन ही करेगा, बीस दिन में दस बारह हज़ार रुपये में क्या करेगा आदमी। तो कम से कम सरकार को ये सोचना चाहिए भाई थोड़ी हमारे लिए भी भाई कुछ हमें ऐसी छोटी मोटी नौकरी या कुछ कुछ भी दे दे जो मतलब हम कुछ कर सके, अपने बच्चों का पेट पाल सके।
हम तो यही चाहेंगे सरकार से कि हमारे लिए थोड़ा बहुत कुछ सोचे, हमारे काम के बारे में कुछ सोचे कि हमें कोई काम दे दे, सरकारी कोई नौकरी दे दे। उनका एहसान होगा, हम ज़िंदगी भर एहसान ना भूलेंगे।
और इनकी ज़िंदगी सामान्य सी ज़िंदगी है, जैसे एक सामान्य आम नागरिक की ज़िंदगी होती है ऐसी है। तो मैं चाहता हूँ सरकार इनके लिए कुछ ध्यान दे और इनकी ज़िंदगी सुधारे, इनके परिवार की ज़िंदगी, इनके बच्चों के <clears throat> लाइफ के लिए, ताकि वो अच्छी पढ़ाई कर सके, अच्छी एजुकेशन ले सके, अच्छा अपना जीवन व्यतीत कर सके। बहुत से लोग रेंट पे रह रहे हैं, तो रेंट पे उनका इतना भी नहीं कमा सकते, कभी कमाते कभी कभी इनकी तरह भी नहीं होते कि अपना रेंट भी भर दें, तो वो भी उधार सुधार लेके भरते हैं। तो ये सरकार को भी नहीं, इन्होंने इतना इतना अच्छा काम करा है, पूरी दिल्ली का, पूरी khajuri का, हमारे इसका, पूरे देश का नाम रोशन करा है। तो हम चाहते हैं कि ये सरकार इनके बारे में सोचे, कुछ इन्हें नौकरी, कुछ इनका ऐसा व्यवस्था की जाए ताकि इनके भविष्य में सुधार हो।
जैसा कि अभी अपने सभी मजदूरों को सुना जिनको rat miners कहा जा रहा था, आपने इनकी बातचीत में सुना ये लोग rat miners शब्द भी पहले नहीं जानते थे। ये लोग एक काम जानते हैं जो सुरंग के अंदर या गड्ढों में कोई चीज़ फंस जाती है तो उसको आगे पुश करके आगे बढ़ाते हैं, उसका रास्ता बनाने का काम किया करते हैं। ये काम इतना खतरनाक है जिसको सरकार ने 2014 में खुद ही बैन कर दिया था, लेकिन जब सरकार सारी मशीनरी और प्रशासन सब फेल हुआ तो अंत में इन्हीं ने जाके इकतालीस लोगों की जान बचाई। और पूरी बातचीत में सुना आपने जो इन पे इस बात का गर्व तो है सभी मजदूरों को जिन्होंने बहुत बड़ा काम किया जिससे इकतालीस लोगों की जान बचाई, लेकिन जब हम इनसे बात कर रहे हैं तो एक बात सच्चाई ये भी है, मजदूर की जो ज़मीनी हकीकत है आज हर लाइमलाइट में दिखाई जा रही है, लेकिन इनका जहाँ ये रहते हैं, जिस इलाकों में रहते हैं, उनके हालात क्या हैं आपने देखे, minimum wage से भी कम ही लोग कमा पा रहे हैं, जीवन बड़ी मुश्किल से गुजारते हैं। तो जब सरकारें और प्रशासन सब इनसे मिलने आ रहे हैं, इनके बहुत वाहवाही हो रही है, तो दबे स्वर में मजदूरों का एक मांग है जो इनके लिए बेहतर ज़िंदगी के उपाय सरकार करे और कम से कम एक स्थायी नौकरी, और क्योंकि बहुत सारे लोग कच्चे या तो किराए के मकान में रह रहे हैं या बहुत छोटे मकानों में रहना है, तो रहने की एक अच्छी व्यवस्था इन लेके हो और इनके बेहतर भविष्य की एक अंदर दबे मन में इनकी इच्छा है जो ये खुल के बोल तो नहीं रहे, लेकिन दबे मन में इच्छा जरूर है, इस पर बात होनी चाहिए और सर जो लोग आ रहे हैं उनको भी चाहिए जो इस समस्या पर बात करें। इन्हीं मांगों के साथ अभी पूरे जो आपने देखा इनकी बातचीत, इस तरह की और खबरों के लिए न्यूज़ क्लिक के साथ बने रहिए। आगे और भी जो देश भर में घटनाक्रम होगा उसका अपडेट न्यूज़ क्लिक आपके बीच में लेकर आता रहेगा। अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।